क्या किडनी रोगी बॉइल्ड चिकन खा सकते हैं? किडनी रोगी कैसे रखें पेट साफ? क्या किडनी रोगी ओट्स खा सकते हैं? क्या भुने चने खाना फायदेमंद रहेगा किडनी रोगी के लिए? स्वागत है आपका कर्मा आयुर्वेदा के यूट्यूब चैनल में। आप हमारे चैनल पर किडनी की बीमारी और उसके आयुर्वेदिक उपचार की सारी जानकारी आसानी से पा सकते हैं। हमेशा की तरह पिछले हफ्ते भी हमें आप लोगों के बहुत सारे सवाल मिले। आज इस वीडियो में हम उन्हीं सवालों में से कुछ सवालों के जवाब देंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और सारी जानकारी आसानी से पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। चलिए सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल किया है आलोक एका जी ने। इनका सवाल है, क्या किडनी रोगी बॉइल्ड चिकन खा सकते हैं? पहले तो सवाल पूछने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आलोक जी। हाँ, बॉइल्ड चिकन किडनी रोगी खा सकते हैं, लेकिन सिर्फ डायलिसिस वाले दिन ही। बॉइल्ड चिकन आपको किस मात्रा में लेना है ये जानने के लिए ज़रूरी है आप डाइटिशियन से सलाह लें। आपकी रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग ही आपको इसकी सही मात्रा के बारे में बताया जाएगा। अब दूसरा सवाल, किडनी रोगी कैसे रखें पेट साफ? ये सवाल हमसे चंद्र शर्मा जी ने किया है। चंद्र जी, आपका सवाल काफी अहम है क्योंकि पेट साफ न होना बहुत सारे किडनी रोगियों की शिकायत रहती है। तो ऐसे में आप पेट साफ करने के लिए पंचसाकार चूरन ले सकते हैं। ये एक आयुर्वेदिक चूरन है जो आपको किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। इसके अलावा किडनी रोगी पपीता खा सकते हैं। यह आपके पाचन को सुधारने और मोशन को ठीक करने का सबसे बेहतर नेचुरल ऑप्शन है। लेकिन पपीता आपको सौ ग्राम से ज्यादा नहीं खाना है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। आज का तीसरा सवाल, क्या किडनी रोगी ओट्स खा सकते हैं? ये सवाल आया है मेक फिटनेस लाइफ फिट नाम की आईडी से। जिस यूजर आईडी का नाम ही फिटनेस से जुड़ा हो उन्हें फिट रहने से कौन रोक सकता है? जी हाँ, किडनी स्टोन वाले पेशेंट्स ओट्स जरूर खा सकते हैं। ओट्स कितने दिन में एक बार खा सकते हैं और इसे खाने की सही क्वांटिटी के बारे में जानने के लिए डाइटिशियन से सलाह जरूर लें। यदि आप इस पर कोई भी एक्सपर्ट ओपिनियन लेना चाहें तो हमारे हेल्पलाइन नंबर्स पर संपर्क कर सकते हैं। हमारा हेल्पलाइन नंबर डिस्क्रिप्शन एरिया में मौजूद है। और अब आज का आखिरी और बहुत अहम सवाल सवाल है, क्या किडनी रोगी को भुने चने खाने चाहिए? ये सवाल हमसे किया है मुकेश गुप्ता जी ने। मुकेश जी, सवाल पूछने के लिए धन्यवाद। आपको बता दें, किडनी रोगी भुने हुए चने बिल्कुल नहीं खा सकते क्योंकि इनमें प्रोटीन की मात्रा बहुत ज्यादा होती है। साथ ही इनमें फास्फोरस और पोटेशियम भी बहुत अधिक होता है। तो ये थे आज के कुछ जरूरी सवाल जो आप लोगों ने पिछले हफ्ते हमसे कमेंट बॉक्स में किए थे।
आशा है आपको अपने सभी सवालों के जवाब जरूर मिले होंगे। अगले हफ्ते हम फिर हाजिर होंगे नए सवालों के साथ। आइए मिलें कर्मा आयुर्वेदा के एक ऐसे ही रोगी से जिन्होंने इस बीमारी को मात देकर शुरुआत की एक स्वस्थ जीवन की।
नमस्कार दोस्तों, आज एक पेशेंट और जुड़े हैं हमारे साथ, जानेंगे उनसे क्या क्या समस्याएं हो रही थी और किस किस प्रकार से आराम हुआ। क्या नाम है पेशेंट का, कहाँ के रहने वाले हैं?
देवकी देवी, नैनीताल।
जब आए थे तो देवकी देवी जी को क्या क्या दिक्कत आ रही थी?
सर उल्टियाँ हो रही थी, कुछ भी खा रही थी निकल जा रहा था और चल फिर भी नहीं पा रही थी, बहुत कमजोरी हो गई थी।
हम्म हम्म हम्म
तो यहाँ की दवाई से सर उल्टियाँ भी रुक गई, अब तो खाना भी खा रही हैं और क्रेटिनाइन भी कम हो गया उनका, पहले बढ़ा हुआ था।
हम्म हम्म हम्म
काफ़ी इम्प्रूवमेंट है सर।
काफ़ी इम्प्रूवमेंट है।
जी
जैसे पहले क्रेटिनाइन भी नॉर्मल हुआ है और
हाँ जी, सब चीज़ यहाँ की, कैल्शियम भी बढ़ गया यहाँ की दवाई से थोड़ा, यूरिया भी कम हो गया,
हम्म हम्म
काफ़ी इम्प्रूवमेंट आया हुआ है।
फिजिकली भी काफ़ी असमर्थ थी पहले तो।
हाँ जी, पहले तो वो पकड़ पकड़ के चल रही थी, अब अपने आप अंदर बाहर घूमने लग गई हैं यहाँ की दवाई खाने से।
अच्छा, मतलब बिल्कुल अब वो
बिल्कुल कोई हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं किसी के।
इंडिपेंडेंट हो गई हैं।
जी खुद। पहले थोड़ा दिक्कत हो रही थी, कभी एक दो बार गिर भी गई थी बाथरूम में, यार थोड़ा यहाँ पर चोट आ गई थी, गुम चोट।
अच्छा,
तब यहाँ से दवाई जब से चली, थोड़ा शुरू शुरू में उल्टियाँ हुई थी, वो मैंने आपको फ़ोन पे बात की थी, फिर उसके बाद से वो दवाई असर करने लगी तो अब सही है ना, उल्टी भी नहीं ना, नहीं ना, खुद चल रही, घूम रही है बाहर।
अब उल्टी तो नहीं हो रही ना? अब कोई दिक्कत तो नहीं आ रही ना? चल पकड़ के तो नहीं चलाना पड़ रहा ना अब इनको? अब तो अपना रेगुलर चल रही हैं। हम्म
अब तो काम भी करने लग गए हल्का फुल्का।
सारा घर का काम भी करती हैं।
हाँ, जैसे एक परसों गेहूँ वेहूँ रखे थे तो साफ करने लग गए अपना आप बैठ के, हमने तो मना किया, मतलब थोड़ा इच्छा, मतलब शरीर उनका बैठने लायक हो गया।
हम्म मतलब नॉर्मल लाइफ में आ रही हैं अपना वापस।
जी हाँ, हाँ जी, जी।
कौन है आपके मदर है?
मदर।
तो एक बार दिखाएंगे माता जी की पहले की रिपोर्ट दिखाएंगे कितना क्रेटिनाइन था।
ये देखिए सर।
सेंट्रल हॉस्पिटल से इन्होंने टेस्ट कराया है। रेलवे में आप?
नहीं सर, ये नहीं नहीं, ये हल्द्वानी में ही है।
ये रेलवे से होती है? अच्छा, हल्द्वानी में हॉस्पिटल है।
जी
तो जब आए थे इसके अंदर आप देख सकते हैं क्रेटिनाइन इनका सिक्स पॉइंट नाइन है, यूरिया जो है वो दो सौ छब्बीस है, uric acid seven point seven, sodium potassium one twenty one by five point three और एल्ब्यूमिन भी जा रहा है इसमें। ये इनकी रिपोर्ट थी दस जुलाई की। कितना टाइम हुआ आपको मेडिसिन स्टार्ट करे हुए?
सर, एक महीने से ऊपर हो गया।
एक महीना हुआ। एक महीने में ही इनको काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट नजर आया। सिक्स पॉइंट नाइन था जब ये आए थे। अभी की रिपोर्ट दिखाएं। अब इनका जो क्रेटिनाइन है वो फाइव पॉइंट एट हो गया, यूरिया भी दो सौ की रेंज से एक सौ पंद्रह आ गया है, यूरिक एसिड नॉर्मल है और सोडियम पोटेशियम भी मोर और लेस नॉर्मल है, इलेक्ट्रोलाइट भी बैलेंसिंग हुई है। यूरेमिक सिम्टम्स से वॉमिटिंग आ रही थी, वो सारी चीज़ें सबसाइड हुई, यानी कि डायलिसिस के प्रोटोकॉल से बाहर आ गए हैं अब। Stop kidney dialysis.
तो देखिए आपने आयुर्वेदिक उपचार की क्षमता। अगर आप या आपका कोई अपना किडनी की समस्या से पीड़ित है तो कर्मा आयुर्वेदा में संपर्क करें और पाएं किडनी की हर समस्या का हल।
कर्मा आयुर्वेदा का पता और हेल्पलाइन नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। किसी भी जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर्स पर कॉल करें और एक्सपर्ट्स की राय लें। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। इस वीडियो से जुड़ा अगर कोई भी सवाल या सजेशन हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। अगले हफ्ते हम फिर मिलेंगे नए सवालों के साथ। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें और खुश रहें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।